दोस्तों, बहुत दिनों के बाद एक अच्छी न्यूज आई है Rain Industries के लिए, जो कि आज का एक ब्रेकिंग न्यूज है। और इससे पहले कि इसका share price ऊपर जाए, मैंने सोचा चलिए आपको मैं अपडेट कर देता हूँ ताकि आप भी इसका फ़ायदा उठा सकें। तो ये अच्छी न्यूज़ क्या है, इसको बताने से पहले एक छोटा सा मैं बैकग्राउंड बता दूं कि जैसा कि आप पहले से जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने इसके पेट कोक इम्पोर्ट पर बैन लगाया था और उसके बाद बहुत सारे बैड न्यूज़ आए थे और इसका सीपीसी प्राइस भी करेक्ट हो रहा था और इसका जीपीसी इन्वेंट्री जो हाई प्राइस पर लिया हुआ है उसके कारण इसके मार्जिन पे भी प्रेशर था। इसका जो जर्मनी का प्लांट है उसमें भी अभी बहुत लेट हो रहा है, अभी स्टार्ट हुआ नहीं है। तो और बीच में कोरोना का भी इम्पैक्ट आ गया। तो इतने सारे बैड न्यूज़ के बाद, हालांकि पिछले कुछ क्वार्टर से इसका जो रिजल्ट था इम्प्रूव हो रहा है, लेकिन इसका जो डेट है ये बहुत बड़ा डेट है और उस हालांकि डेट जो है उसका बहुत रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ही कम है, लेकिन जब बुक पे जब बड़ा सा डेट दिखता है तो उसका बहुत इम्पैक्ट पड़ता है। तो आज फाइनली एक बहुत ही अच्छा न्यूज़ आया है Rain Industries की तरफ से, उन्होंने अनाउंस किया है। तो ये जो बड़ा न्यूज़ है, ये न्यूज़ ये है कि Rain Industries ने अपने दो सब्सिडीज कंपनी को 637 करोड़ पे सेल किया है और ये न्यूज़ आज 31 दिसंबर 2020 को आया है। ये जो 637 करोड़ है बहुत बड़ा अमाउंट है और कंपनी ने ये भी अनाउंसमेंट किया है कि इस मनी को अपने डेट को पे बैक करने के लिए यूज करेंगे। तो ये दो सब्सिडी कंपनी कौन सी है जिसे Rain Industries ने सेल किया है? तो पहला कंपनी है रोटर पॉलीमर्स लिमिटेड, कनाडा की कंपनी है जिसका ईयरली सेल्स है 258 करोड़। और दूसरा कंपनी है हैंडी केमिकल्स यूएसए की, जिसका ईयरली सेल्स है 228 करोड़। मतलब कि ये दो कंपनियों का सेल करने के बाद जो इसका रेवेन्यू है वो 480 करोड़ कम हो जाएगा अगले साल। लेकिन चूंकि अगर आप देखें पिछले साल Rain Industries का जो टोटल सेल्स था वो 12,360 करोड़ का था, तो उसके सामने ये जो 480 करोड़ है ये सिर्फ 4% है। तो ये ज़्यादा इम्पेक्ट तो नहीं करेगा इसके प्राइस पे। और जो इसका जो जर्मनी का प्लांट है HSCR plant, वो भी बहुत जल्दी स्टार्ट होने वाला है 2021 में। तो ये भी एक अच्छा न्यूज़ है। और इनके पास जो टोटल डेट है वो है 1212 USD millions और इनके पास जो कैश है वो है 208 USD millions. तो जो टोटल डेट है इनके पास है 1004 USD million, जो कि 7300 crores रुपीज़ के बराबर है। और इनके जो टोटल सेल्स है, अभी जो उन्होंने दो सब्सिडी कंपनी को सेल किया है उसका टोटल सेल वैल्यू है 637 करोड़। अगर जूम करें कि टैक्स के बाद अगर इसे 550 करोड़ मिलता है और इससे अपना डेट को कम करती है तो 7300 करोड़ माइनस 550 करोड़ मतलब 6750 करोड़ रह जाएगा, 924 USD million रह जाएगा। तो नेट डेट ऑन एबिटा का रेशियो देखें तो वो होता है 3.4x। और कंपनी के पास एक्स्ट्रा कैश है वो भी 200 मिलियन USD का है।
मैं आशा करता हूँ कि 2021 तक अपने डेट को 50% तक कम कर लेगी और इसका जो नेट डेट एबिटा रेशियो है वो 2.5x लेवल पर आ जाएगा। तो इससे क्या होगा कि इनको जो फर्दर अगर डेट चाहिए, फर्दर लोन चाहिए तो और कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे वो ले सकती है। मैं समझता हूँ कि ये न्यूज़ के बाद जो फॉरेन इन्वेस्टर हैं, ट्रेडर्स हैं, वो वापस इस शेयर्स में आएंगे, इस स्टॉक को बाई करेंगे। आइए 12 साल में पहली बार ऐसा हुआ है कि Rain Industries का जो मैनेजमेंट है उन्होंने ये दिखाया है कि उनको चाहते हैं कि डेट रिड्यूस हो। तो ये जो मैसेज उन्होंने दिया है, ये जो 637 करोड़ उन्हें मिला है, इससे बड़ा मैसेज ये आया कि Rain Industries अपने डेट को रिड्यूस करना चाहती है। ये मैसेज एक सेंटीमेंट को बूस्ट करेगा और पूरे साल हमें लगता है कि ये स्टॉक के लिए बहुत ही अच्छा है। अब इन्वेस्टर ये भी देखेंगे कि वो इनके और कौन-कौन से सब्सिडी कंपनी जिसे वो सेल कर सकती है। अगर इनके सब्सिडी कंपनी में देखें तो जो सीमेंट कंपनी है वो उसे अगर सेल किया जाए तो उससे भी साढ़े तीन हज़ार करोड़ पे आ सकता है, अगर वो ऐसा चाहे तो। तो अब यहाँ से मुझे लगता है कि Rain Industries में एक बुल फेज आएगा और जनवरी फरवरी तक ये बहुत ही अच्छा प्राइस इसका बढ़ेगा। और मुझे लगता है कि फर्स्ट जनवरी को ही एक अपर सर्किट में जा सकती है और बहुत ही कम समय में ये 160-170 क्रॉस कर सकती है। और एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है और Rain Industries हम इन्वेस्टरों को एक अच्छा नया साल में एक अच्छी खबर दे रही है। तो चलिए होप करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। हाँ, आपको ऐसे वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मोटिवेट कीजिए। मोटिवेट करने के लिए आप सिर्फ आपको करना क्या है, लाइक बटन क्लिक कीजिए और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, जय हिंद।